Hello friends, welcome to my kitchen. और आज हम बनाने वाले हैं arbi ki Sabzi. जो लोग arbi ki Sabzi खाना पसंद नहीं करते वो भी इसे भर भर के खाएगा। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट लगता है। एक बार मेरे तरीके से इसे बनाकर देखिए। मटन कौरमा को भी ये फेल कर देने वाली सब्जी बनकर तैयार होने वाली है। और अगर आप इसके बारे में जान जाए कि सब्जी कितनी इम्पोर्टेंट है हमारी लाइफ में, तो आप कभी भी इसे खाना नहीं छोड़ोगे। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दोस्तों, यह हर किसी को इस सब्जी को खाना चाहिए बनाकर। ये बहुत ही ज़्यादा हमारी बॉडी के लिए हेल्दी सब्जी होती है और बहुत ही ज़्यादा ये हमारे शरीर के लिए ज़रूरी होती है। तो दोस्तों ऐसी कई सारी सब्जी होती है। मैं आगे लास्ट वीडियो में आपको इसके बारे में और बाकी सब्जी के बारे में भी बताऊंगी, कौन-कौन सी सब्जी हमें बहुत ही ज़रूरी खानी चाहिए। तो चले देरी किस बात की, बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर पाँच अरबी लिया है और वज़न में ये डेढ़ सौ ग्राम है दोस्तों। अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा भी बना सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ी सी सब्जी आपको सिखाने के लिए ले रही हूँ, ज़्यादा नहीं लूँगी क्योंकि हमने अपनी फैमिली के लिए सब्जी थोड़ी सी कुछ और बनाई है अभी, तो पहले ही सब्जी बना चुकी थी, तो इसलिए मैं आज इसे थोड़ी सी बनाऊंगी, फिर कभी हम पूरी फैमिली के लिए बनाएंगे ज़रूर। तो दोस्तों इस तरह से मैंने पहले अरबी को धोकर वॉश कर लिया था। जो इसके ऊपर की मिट्टी वगैरह लगी रहती है ना, तो वो मिट्टी उतार लेते हैं पहले धोकर पानी से वॉश करके, और फिर इसको हम इस तरह से छील लेंगे। और अरबी छीलने के बाद दोस्तों अब एक बार और हमें इसे धो लेना है, लेकिन इसे साबुत को ही धोना है, कट करके बिल्कुल भी ना धोए, नहीं तो जो इसके अंदर का रा, राला होता है यानी कैल्शियम होता है वो सब निकल जाता है। तो हमें इसे साबुत को ही धो लेना है। और साबुत को धोने के बाद मैं इस पानी को अलग कर दूंगी और इस अरबी को इसी तरह से छोड़ देंगे दो चार मिनट के लिए, ताकि इसका पानी थोड़ा सा ड्राई हो जाए, सूख जाए। अब यहाँ पर हम थोड़े से मसाले ले लेते हैं और मैं आपको बता रही हूँ कि इसे हम खड़े मसालों में बनाने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पर प्याज लिया है, दो टमाटर लिया है, हरी मिर्ची ली है और थोड़ा सा लहसुन लिया है। तो मैं अब यहाँ पर लहसुन और मिर्ची को पानी से धोकर वॉश कर लिया है। और अभी मैं यहाँ पर दो मिर्ची लूँगी, दो मिर्ची के कट कर लूँगी और ज़्यादा मिर्ची नहीं डालेंगे दोस्तों, क्योंकि हमें इसमें थोड़ी रेड चिली भी डालनी है। और अब मैंने यहाँ पर मिर्ची काट लिया है, तो अब यहाँ पर काटेंगे टमाटर, गोल गोल काटेंगे, आप अपनी पसंद से इसके कट कर सकते हैं। टमाटर का कट कर लिया है। अब यहाँ पर लेते हैं लहसुन। लहसुन की कलियाँ हम चार से पाँच लेंगे, ज़्यादा नहीं लेंगे, लेकिन हमने इसको कितना ही सारा निकाला है ताकि कलियाँ जो मोटी मोटी है ना ये अलग हो जाए। और इसको हम यहाँ पर इस तरह से इसकी स्किन निकाल लेंगे, यानी इसे छिलके को छील लेंगे और इसके हम छीलने के बाद बारीक बारीक पीस में कट कर लेंगे।
और आप चाहे तो इस लहसुन को आप कूट भी सकते हैं। और अब आप देख सकते हैं मैंने प्याज के इस तरह से लच्छे उतार लिए हैं। इसे मैंने बारीक नहीं काटा और जो प्याज के अंदर का लच्छे के अंदर से जो छोटी छोटी बची थी ना अंदर की प्याज, तो वो भी मैं लहसुन के अंदर ही बारीक बारीक पीस में काट लूँगी। और इस तरह से मैंने इसको सबको तैयार कर लिया है। अब बारी आती है अरबी की। अरबी का थोड़ा पानी ड्राई हो चुका है, तो अब मैं इसके गोल गोल पीस बनाऊंगी। आप अपनी पसंद से इसके पीस बना सकते हैं, लंबे मोटे छोटे, जैसा भी आपकी मर्जी है, लेकिन मैं इसे गोल गोल पीस में काटूंगी। अब मैंने सारी को इस तरह से सब्जी को काट लिया है अरबी को, और अब इसको इस तरह फैला देंगे और इसमें यहाँ पर बुरबुरा देंगे थोड़ा सा नमक। नमक ज़्यादा नहीं लेना है, थोड़ा सा ही लेना है। इसे बुरबुरा देंगे और इसे यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। दोस्तों इससे क्या होता है ना, जो इसके अंदर वो खारिश खारिश वाला होता है ना हिसाब, जो गले में लग जाता है, कहते हैं कि अरबी खाने से हमारे गले में खारिश सी बन जाती है, वो नहीं रहता है, उसका असर ख़त्म हो जाता है। तो अब यहाँ पर हम डाल देंगे इसमें एक दो मिनट के बाद यहाँ पर हम इस तरह रख देंगे और उसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा थोड़ा सा ही हम यहाँ पर डालेंगे मिर्ची लाल पाउडर और धनिया पाउडर। धनिया पाउडर और मिर्ची लाल पाउडर को डालना इस तरह से है और इसी तरह से बुरबुरा देना है। और दोस्तों इसे फिर से हम दोबारा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही हम इसमें मिक्स करेंगे, मिक्स करने के बाद इससे जो है ना बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसी तरह से मिलाएंगे कि इसमें एक एक पीस में अच्छे से मसाले लग जाए। दोस्तों आप इस तरह से जब आप इसे बनाएंगे ना एक बार, तो मेरे तरीके से, तो यकीन मानिए आप पूरे समय अरबी खाना नहीं छोड़ेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट होता है। और जो मटन खाना पसंद नहीं करते उनके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहती है। तो दोस्तों इस तरह से मैंने इसे मिक्स कर दिया। अब इसे ऊपर से ढक देंगे और ढक कर इसे हम साइड में रख देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट की अच्छे से कोटिंग हो जाएगी। अब आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो चुकी है, ये अच्छे से कोटिंग हो चुकी है। इसने इस तरह से अपना जो पानी है ना हल्का हल्का सा छोड़ दिया है। तो दोस्तों अब मैं इसे यहाँ से साइड में करूँगी और अब यहाँ पर हम रखेंगे गैस पर एक कढ़ाई। आप पैन लीजिए या फिर भगोना, कुछ भी ले सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर कढ़ाई ले लिया है और इसके अंदर जो पानी है जो मैंने धोया था इसे अभी ताज़ा धुला है। तो दोस्तों पानी तो होगा ना, तो पानी सुखा लिया है। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल। तेल ज़्यादा नहीं डालेंगे, सौ ग्राम या डेढ़ सौ ग्राम आप अपनी पसंद से डाल सकते हैं। जितना तेल आप खाना चाहते हैं उतना डालें। मैं तो यहाँ पर अच्छा तेल की खाती हूँ क्योंकि मुझे कोरमे की तरह से बनाना है। तो मैंने इसमें यहाँ पर डाल दिया है अचार का मसाला, खड़ा अचार का मसाला है। तो अचार का मसाला हल्का ब्राउन कलर हो चुका है। तो अब जो मैंने मिक्स किया था अरबी को अच्छे से कोटिंग किया था वो इसके अंदर डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए इसे यहाँ पर छोड़ देंगे और इसे फिर चला देंगे। इसी तरह से थोड़ी थोड़ी देर छोड़ेंगे फिर चलाएंगे, छोड़ेंगे फिर चलाएंगे। तो इसी तरीके से ये अच्छे से यहाँ पर फ्राई हो जाएगी। तो अब जैसे ही मैंने यहाँ पर इसे फ्राई कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब जो मसाले हमने काट कर रखे थे वो सब इसके अंदर डाल देंगे। मिर्ची, लहसुन, प्याज और जितनी भी चीज़ें मैंने इसमें काटी है, टमाटर वगैरह वगैरह, सब इसके अंदर इस तरह से डालते रहेंगे और इसे चलाते रहेंगे। अभी मैंने मिर्ची डालकर इसे और लहसुन डालकर मैंने यहाँ पर दो तीन मिनट के लिए पका लिया है।
और इसे दो तीन मिनट पकाने के बाद अब यहाँ पर डाल देंगे लच्छे वाली प्याज, जो मैंने लच्छे बनाए थे कच्ची प्याज के, वो मैंने इस तरह से इसमें डाल दिए हैं। अब यहाँ पर हम डाल देंगे टमाटर टमाटर को भी इसमें मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर पकने देंगे। प्याज और टमाटर हल्का सॉफ्ट हो जाएगा और जो मैंने यहाँ पर लहसुन वगैरह वगैरह डाला था तो ये सब इनका जो कच्चेपन की है वो निकल जाएगी। तो दोस्तों अब मैंने यहाँ पर इसे पका लिया है। तीन चार मिनट के लिए इसमें डाल देंगे दो बाउल भर के पानी का, छोटी बाउल है दोस्तों, और इसे अगर लगाओ तो आधा गिलास पानी होगा, ज़्यादा नहीं होगा। अगर ज़्यादा डाल देंगे तो इसमें टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो हमेशा इसमें देखें कि सही होना चाहिए पानी, ना ज़्यादा और ना कम, बिल्कुल एकदम सही। तो नमक और आप इसमें चेक कर लीजिए नमक के अभी सही है क्या नहीं, अगर कम है तो और डालें। मेरी इसमें सब्जी में कम है नमक तो इसलिए मैंने और डाल दिया है। अभी इसे मैं यहाँ पर ढक कर पका लूँगी पाँच मिनट के लिए और थोड़ा सा साइड में खोल देंगे इसे, ताकि इसकी जो स्मेल है और बाहर निकल जाएगी और अच्छे से पक जाएगी और ये उबलेगा भी नहीं। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पाँच मिनट के लिए इसे पका लिया है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर प्लेट खोलकर देखी तो आप देख सकते हैं जैसे प्लेट हटाई तो सब्जी में बड़ी बहुत, बहुत ही अच्छी और सुंदर सुंदर सी खुशबू आ रही है, यानी ये बहुत ही अच्छी तरीके से पककर तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसका पीस तोड़कर दिखा रही हूँ, बहुत ज़्यादा गर्म है दोस्तों, हाथ नहीं लगाया जा रहा है, लेकिन आप देख सकते हैं ये पककर तैयार हो चुकी है और जो इसके पीस है ना बड़े आसानी से टूट रहे हैं। तो अब यहाँ पर हम गैस को बंद कर देंगे और यहाँ पर मैं डाल दूंगी इसमें धनिया पत्ता है तो धनिया पत्ता डालेगा, धनिया पत्ता नहीं है तो थोड़ा सा धनिया पत्ते की जगह पर आप कच्चा कच्चा सा जो पालक होता है पालक भी इसमें डाल सकते हैं। अब यहाँ पर गैस बंद कर दिया है मैंने और अब इसको यहाँ पर दो मिनट के लिए ऐसे ही ढककर छोड़ देंगे ताकि इसमें अच्छी सी खुशबू बन जाए। तो दोस्तों अब दो मिनट हो चुकी है, तो चले अब इसे हम यहाँ पर ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो अब आप देख सकते हैं मेरी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है और इसका लुक देखिए दोस्तों क्या बेहतरीन और कितना टेस्टी लग रहा है ना दोस्तों। तो I hope आपको मेरी recipe बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड वाली घंटी भी ज़रूर दबा दें। और अगर आप फेसबुक पर या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें, वीडियो लाइक दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों चले अब हम बात कर लेते हैं इन सब्जियों को खाने के लिए। दोस्तों अरबी है या फिर भिंडी है या सिंबल है, ऐसी अगर कोई सब्जी है जिसमें राला निकलता है यानी कैल्शियम की तरह तार निकलता है, तो समझिए वो सब्जी हमारी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छी और हेल्दी रहती है, क्योंकि इन सब्जियों से हमारी बॉडी में कैल्शियम बनता है। तो दोस्तों हमेशा इन सब्जियों को ज़रूर खाना चाहिए। तो मैं तो यही कहना चाहूँगी कि आप इन सब्जियों को ज़रूर खाएँ, क्योंकि यह हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको मेरी बातें भी समझ आ गई होगी। तो चलते हैं, मिलते हैं अगली कोई नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर और मेरी वीडियो को देखने के लिए thank you so much.